सो हेलो एरिवन चले शुरू करते हैं प्रेक्टिस कुशन जो कि आपके एक्जाम पॉइंट ओवी से काफी इपोर्टेंट है यह जो प्रेक्टिस कुशन है डायरेट आपको एक्जाम में देखने को मिल जाएंगे तो देखो पहला कुशन आपका फीता कर्मी में आहार नाल ह होती है फिता कर्मी यानिके टेव प्राम तो इसमें एलिमेंटर जो केनाल है वो आपकी वेल डवलोप्त यानिके पॉंड विक्सित होती है या फिर लेस डवलोप्त कम विक्सित होती है या फिर सांकित ब्रांचेट या फिर एबसेंट होती है और फिता कर्मी के बारे में स स्वाइब देखा होगा अगर नहीं देखा है तो चलो यहां पर इमेज़ेस हम आपको दिखा देते हैं फिता करमी की, जैसा कि आप यहाँ पर देख पारूँगे, यह है आपका टेव फ्रम फिता करमी, खाफी लंबा होता है, फिते की तरह होता है, तो यह आप देख पारूँगे, इसमें elementary केनाल नहीं होती है, और यह काफी लोंग होता है, कभी कभार इंसानों की intestine में भी आ जा तो यह आपका टेव फ्रम फिता करमी, अगला क्यूशन है आपका, जैसा कि आप यहाँ पर देख पारूँगे, किस लक्षण के कारण, रिप्टायलिया ने फ्राथवी की सत्वर सो लाख वरस्तक प्रभुतव बनाई रखा, कौन सा कारण है, रिप्टायलिया सब जानते ह जैसे कि इसनेक हो गया, मोनिटर लिजार्ड हो गया, अधिकतर इसनेक इसमें आते है, बड़े दाथ के कारण, कवच, यूगत, अंडे के कारण, खटोर, फेवडे, या फिर बाईये, सुरुक सात्मा कंकाल से, कौन से लक्षण के कारण, सो लाख वरसों तक का तो सिंपल सांसरे, बाईये, सुरुक सात्मा कंकाल, एक्स्टनल, प्रोटेक्ट, इसके लेटर, क्यूंकि बाहर का प्रोटेक्ट खापी खतरनाक वता है, रिप्टेलिया में, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर सुरुक सात्मा कवच इनके होते है, चलो मैं आपको दिखाता जैसा कि आप यहाँ पर देख पारूंगे, यह आपका स्नेक यानि कि सांप, और इसका कंकाल इतना खतरनाक वता है, देखलो आप, इतने ज़्यादा सल्क पाए जाते है, तो यह इनको प्रोटेक्ट करते हैं, इसलिए यह अधिक एज तक, अधिक उमर तक जिवित रहता है आपने देखा होगा कि सांप जो एक आपकी सालों तक जिवित रह जाता है, तो यह इनको प्रोटेक्ट करता है, यह आप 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 देख सकते हो, यह इनका कंकाल होता है, इतना डेंजर, और यह इनको लंबी उमर परदान करता है, इसलिए इसका आंसर होगा, भाईये सुर सिल्वर पिस क्या होता है, एनिलिडा, हेलमितिज, केट, या फिर मॉलस्का, या फिर मचली, बताइए, अब आप इसे कापी सार विद्यार चे तो बोलेंगे सर मचली होती होगी, मचली नहीं होगी, यहाँ पर पिस का मतलब यह नहीं कि सिल्वर पिस पिस होती है, नहीं हो अब आप बोलिंग सरी क्या ये चांदी की होते है क्या पिस फिर तो खापी महंगे बिखते होगी चांदी की मचली ऐसा बेलकुल भी नहीं है बस इसका जो कलर है न वो चांदी की तरह होता है चलो मैं आपको दिखा देता हूँ इसका इसको इसलिए बोला जाता है और इसको मचली नहीं है ये है आपकी कीट में गिना जाता है इसको किसमें कीट में यानि कीट में यानिकी इन्सेकर में इसको गिना जाता है ये आपको याद रखना है अब कीट में क्यों गिना जाता है तो कीट में देखो ना इनके पेर देखो संदी युक्त मच्छरों की तरह है मक्यों की तरह है तो इनके पेर इस वज़े से इनको कीट में रखा जाता है सो यहाँ पर इसी कारण सिल्वर पिस पिस नहीं होती है कीट होता है क्योंकि उन्हें पेर कीटों की तरों होता है अगला नितलस्त जीव पाए जाते है बेंतिक ओर्गनिजम आर फाउंड कहां पर पाए जाते है समुदरी जल की सता पर समुदरी जल के बीज में समुदर की तली पर फरत्वी पर नितलस्त जीव पाए जाते है सबसे पहले जाना इपोटेंट है कि ये नितलस्त जीव होते क्या है 32 ओर्गनिजम किन को बोलते है तो ये जाना हमारे लिए इपोटेंट है तो आपने देखा होगा जो समुदर के बिलकुल लास्ट पैंदे पर जो उगते है रहते है जीव उन्ही को बोला जाता है तो समुदर की तली पर इसका राइट ओप्सन क्या हो जाएगा समुदर की तली पर जो रहते हैं न उनको क्या बोला जाता है नेतलस्थ जीव चलो आपको दिखाइब देते हैं यहाँ पर नेतलस्थ जीव जिसले कि आप यहां पर देख पार होंगे 32 औरगनीजम यानि कि नेतलस्थ जीव यहाँ पर जितने भी जीव है यह बिलखो समूंदर के पैंदे पर है यह देख लो आप बिल्कुल समुंदर के पेंदे पर तो इनको 32 औरिगनिजम बोला जाता है और यह सारे आगे इसमें यह जिदने भी आपको दिखाए दे रहा है नहाँ पर नीचे यह सारे इसमें आ जाता है यह देख लो आप तो I hope images से आपको अच्छा समझ में आ गया होगा सो इसलिए इसका right option हो गया आपका समुंदर की तली पर ठीक है समुंदर की तली पर अगला रुदिर दाप तता हद्यस्पंदन किस हार्मोन द्वारा बढ़ जाता है हार्मोन के उपर मेंने वीडियो बना रखा है जिन्होंने चैनल सस्क्राइब कर रखा होगा बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा उनको मिल भी गया होगा हार्मोन का पूरा का पूरा वीडियो दो से तीन क्यूसन तो वहीं से बनेंगे हार्मोन से देख लेना आप रुदिर्दाप तता हद इस्पंदन किस हार्मोन द्वारा बढ़ता है तो बहुत है असान में बच्पन में पढ़ाओगा आपने के लड़ाई के टाइम पे, गुस्दे की टाइम पे कौन सा हार्मोन निकलता है सिंपल ये तीन चीज आपको एड्री नेलिन तो basically मैं यही करना चाहूँगा आपको हार्मोन का नाम पता होना चाहिए कौन सी ग्लेंड से वो सिग्रेट होता है वो पता होना चाहिए और इसका पक्संस क्या होता है यह तीन चीज़ आपको पता होना चाहिए तो हार्मोन का कोई भी क्यूसन आ जाए आप कर दोगे तो जैसे यहाँ पर क्यूसन आया तो हमने कर दिया क्योंकि हमको पता है किसके बारे में हार्मोन का पूरा चेप्टर हमने पड़ रखा है तो एडरी नेलिल इसका राइट उप्शन हो जाएगा जैसा कि यहाँ पर आप देख पारोंगे हमने पूरी लिष्ट आपको टेलेग्राम पर डाली थी और जिन्होंने MKS Academy एप डाउनलोड कर रखा होगा उनको मिल भी गई होगी प्यूस गरंती के बारे में जितनी भी गरंती हैं सब हमने बता रखा है कि गरंती हार्मोन और कारे बस यह आपको पता होना चाहिए तो कोई भी क्यूस ना जाए हार्मोन का आप कर दोगे मिरों को पता है आप कर दोगे बहुत ही अच्छी टेबल है यह और यह आपको टेलेग्राम पर MKS Academy एप पर भी मिल जाएगी लिंक के नीचे देरका इनका तो इस सारे हार्मोन देख लो आप पीनेल गरंती के मेलाटोनिन होता है पेरा थाइरोड से पेरा थाइरोड हार्मोन थाइमस से थाइमोसिन हार्मोन एडरिनल से एडरिनलिन जो संकट के इस्तिती पर होता है तो इसलिए यहाँ पर राइट उप्सन एडरी नेलिन अगला तोड़ा सा इसको यह कर लेते हैं कीटो का मुक्के उत्सरजी पदार्द आपको बचाना है और यह तो आपने अच्छे से पढ़ाऊगा उत्सरजी पदार्द सबका अलग लग होता है मनुश्य का अलग होता है मचली का अलग होता है याईनि कि जो अलग-लग इस्तानों पर रहते हैं उन सबी का अलग-लग होता है तो किटो का पूच cosa है आपसे किटो का क्या होता है चार लुप्सने केटो का मुक्के उत्सरजी पदार्द आमोनिया, यूरिया एमिनोल, यूरेके मंवल बठाइए विद्यार्तिव तो यहां पर बहुत यह असान है यह जो पक्सि है इनका जो x-cretory product होता है uric aml होता है क्या होता है? uric aml अगर क्यूसन यू पूछ ले जाए कि मचिलियों का क्या होता है तो मचिलियं आपने देखा होगा कि पानी में रहती है यह हर टाइम उत्सर्जन कर सकती है यानि कि इसमें विसला पदार्थ अधिक होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि पानी में रहती है निकालेगी पेएगी निकालेगी पेएगी कोई दिक्कत नहीं क्योंकि फानी में तो है न तो अमोनिया होता है अब इंसानों की बात करे तो इंसान तो देखो नॉर्मल में रहता है ना तो ज़्यदा पानी में ना ज़्यदा सुके में बीच वाले में रहता है तो इसके लिए यूरिया यानि कि कम हानी कारक थोड़ा कम हानी कारक रहेगा इसके लिए ठीक है तो ऐसे आपको अरेंज करना होता है इस प्रकार से और जो उट है उसके लिए तो और भी कमजोर पदार्थ होगा जरीला क्योंकि वो तो पांसा जिनों में एक दिन पानी पीता है ना तो उनको कंट्रोल रखना पड़ता है ये उत्सरजी पदार्थ थो उतना ही कम हानी कारक रहता है जिससे कि अमोनिय तो खाप़ी हानी method होता है तो यह जलिए चर्जल्व जंतु है ना उनमें पय जाता है चलो मैं आपको डयग्राम दिखा देता हूं पुरा कलीर हो जाएगा आपको जिसससे कि आप यहांपर देक पार हुंगे यह आपकी ठ पक्सी तो मक्स्कस परकार का ammonia ँबस्षी सरक कार जो पक्सी होते कीडी होते रिप्टैलिय उते इनमें क्या होता है इन्हें होता है कि मचलियों में कौन सा होता है ठीक और भी यहां पर देख लेते हैं पूरा वीवर यहां पर दे रखा है और विशे टेलेग्राम फोलो कर रखा हुआ तो आपको भी मिल जाएगा किलियर तो इसको तोड़ा नोट करके रखना कि पक्सियों में और जावका रिप्टैलियन में यूरिकेसिड होता है और मेमल्स और सार्क इनमें यूरिया होता है और इनमें मचलियों में जलेचर में अमोनिया होता है किलियर चलिए बढ़ते आगी को और चंदर परवा अव्यारन बार्त के किस परदेश में है चंदर परवा अव्यारन बार्त के किस परदेश में है किस राज्य में है I hope आप मैंसे कापी सारे विद्यारति तो घूमने भी गए होंगे और आप में से तो कुछ ऐसे भी होंगे जिनके राजय में ही होगा जिनके आसपास ही होगा चंदर परवा अभ्यारण तो बहुत यासान है देखो यह आपके UP में, यानिके उत्तर पर्देश में कहां पर है? उत्तर पर्देश में थोड़ा इसका बहाई यह वह दिखा देते वातावण। यहाँ पर आप देख सकते हुए चंद परवा अभ्यारण उत्तर परदेश ये देखलो आप ये इसका बहाई ये द्वार है कापी जंगले गना जंगले अंदर देखलो आप खापी गना जंगल। ठीक है और यहाँ पर लिखा हुआ है यह देखा आप पूरा का पूरा स्वाप के उत्तर परदेश में ठीक है चलिए अब क्यूसन यू भी बन सकता है कि उत्तर परदेश में कहां पर कौन सी डिस्ट्रिक में है उसका भी दियान रखना तोड़ा सा काफी बार जिसे राजस्तान से क्यूसन बनत डिस्ट्रिक भी पताऊना चाहिए मनुष्य में कौन आउसे से अंग नहीं है विच इज नौट वेस्टिकल औरगन यानि कि बिना काम के जो हमारे सरीर में कोई काम के है ही नहीं उनको बोलते वेस्टिकल औरगन यानि कि उनको हटा भी दिया जाए नहीं तो कोई दिक्कत नहीं वो अंग आपको यहां पर नहीं बताना है यानि कि काम का अंग आपको बताना है यानि कि तीन तो यहां पर वेस्टिकल है यानि कि आपके आउसे से अंग है ठीक है बाकि एक नहीं है तो वो नहीं वाला बताना है तो देखो विद्यारतियो हमारा करण पल्लव क्या है अवसेसी अंग है अगर हटा भी दिया जाए तो कोई फ्रक नहीं पड़ता कॉक्जिस हमारी जो रीड गहड़ी होती है पहले पूँच हुआ करती थी पता है न आपको पूँच इंसानों में हट गई क्या प्रक पड़ता है यानि कि वो भी अवसेसी ठीक है अब आता है तीसरा आपका एपिगलोटिक्स ये तो बहुत ज़्यदा ज़रूरी है अगर ये नहीं होगा तो इंसान के मरत्य हो सकती है तीसरा है वेस्टी यानिक अपेंडिक्स तो ये भी आपर अवसेसी है ये भी है, ये भी है ये वाला नहीं है तो आंसर भी ये होगा क्योँ यह आपर नहीं है पूचाए क्या पूचाए नहीं है इसका तोड़ा धियान रखना आप नौट का तो अपिगलोटिक्स हमारा वेस्टिकल ओर्गन नहीं है बांकी के सारे है clear मनुस्य के मस्तिक्स में ताप, नेंदरक, केंदरक होता है बहुत अच्चा क्योसन हर बार बनता है thermoregulatory center in brain pituitary, dienceplon hypothalamus तो इसका right option हो जाएगा आपका hypothalamus यह आपका ताप, नेंदरक होता है hypothalamus चलो diagram देख लेते यह है आपका मस्तिक्स और यह इसमें hypothalamus यह रा, यह बाला तो ऐसे आपको पता रखना होता है तो यह diagram से आपको pituitary, hypothalamus posture, anterior सब आपको diagram से पता लग जाता है clear अगला अनू, कुम्पी, तंत्री का तंत्र किसके द्वारा कारे करता है the sympathetic nervous system work through nor epinin esticoline adrin, heline, इनमें से कोई नहीं तो बच्वन में भी पढ़ा होगा अनू, कंपी, प्रानू, कंपी, तंत्री का तंत्र के बारे में अगर नहीं पढ़ा है तो तोड़ा से मैं आपको दिखा देता हूँ, diagram ये देखिए एक तरफ परा sympathetic एक तरफ sympathetic ठीक है दोनों को अच्छे से देखो आप एक यहां पर आँ को dilate करता है, दूसरा कोलता है एक हद्दे को गती देता है, दूसरा कम करता है ठीक है, यानि कि opposite काम करता ही है तो यह होता आपका पेरा sympathetic और sympathetic तो यहां पर कौन काम करेगा आपका adrinelin ठीक है, यह काम करता है इन पर यही तो काम करता है जैसे आपने डर आ गया तो धड़कन बढ़ जाती है, आँके खुल जाती है तो adrinelin उत परिवर्तन यानि कि जो mutation है, होते है adikans labdike सदेव labdike सदेव हानी कारक, बहुत ही कम labdike तो mutation आपने देखा होगा कि mutation के कारण हमारे जो काले बाल होते है वो बीच-बीच में सपेद हो जाते है ठीक है, यह mutation के कारण होता है तो में तो यही कहूँगा कि बहुती कम labdike होता है बहुती कम तो उत परिवर्तन के कारण वाइरस दोरा होने वाला रोग अब बताओ आप पूरा मैंने वाइरस का वीडियो भी बना रखा है कौन-कौन सी बिमार्यां वाइरस से होती है कौन-कौन सी बिमार्यां विक्टेरिया से होती है कौन-कौन सी प्रोटो जवा से होती है कौन-कौन सी आपके कवक से होती है पूरा मैंने बता रखा है आपको वायरस द्वारा तो देखो में आपको बता देता हूँ विब्रियो खोलेरी एक बिक्टेरिया जिसे हेजा होता है यह यह बिक्टेरिया है विब्रियो खोलेरी जिसे हेजा होता है तो यह भी बिक्टेरिया से होता है टायफाइट किसे होता है सालमोनलना टायफी बिक्टेरि से होता है बेरी-बेरी किस्ते होता है आप बोलोगी इसह विटामिन से तो सही बात है विटामिंसे ठीक है अब 1 बचा ihr divergence कि जिकांजा कुछ बचाय है तो यही तो運 है tu we received रही तो इंखिस्ता होता है वाइरस से और पूरी लिस्ट में आपको अगेन यहां पर दिखा देता हूं जैसा है कि यहां पर आप देख पारूंगे यह पूरी लिस्ट में आपको बताया थी विसानों से होने वाले रोग तो यहां पर ट्रिक थी आर पी एमटी एंड आई बी एसकी सीडी वाइरस की दुकान पर यह क्या थी तो आर मिन्स रेबिज यह भी किससे होता है वाइरस से पीपर पीलिया वाइरस से मीजल्स वाइरस से ट्रोकमा वाइरस से एड्स वाइरस से यहरा इंप्लियंजा तो ऐसे पता होना चाहिए ट्रिक आपको अब आप बोले से डाइग्राम पीडियाफ हम को चाहिए तो एमक MT and IBPSC की CD virus की दुकान पर ये इसके trick है virus के रोग होगी दूसरी ओर आता है आपका बिक्टेरिया और बिक्टेरिया का dialogue है trick है टीकू CD में बनी है पटाका टीकू है ना जो साड़ी में बनी है पटाका तो पूरे बिक्टेरिया के आपको याद हो जाएंगे ऐसे याद रखना होता है तो यहाँ पर इसी कारण right option influenza हो जाएगा camel यानि कि ओट के RB से आपको बतानी है ओट के लाल रुदुरन होते है देखो विद्यारतियों हर एक जो जीव है जैसे कि मनुष्य हो गया उंट हो गया मेंडग हो गया कोकरोज हो गया इनकी RB से में बहुत बड़ा अंतर होता है ठीक है ना कुछ ना कुछ different आपको मिलेगा है मिलेगा तो उंट के लाल रुदुरन होते है कैसे होते है अंडगार केंदरक रहित गौल केंदरक युक्त गौल केंदरक सहित तो कैसे होते है यह चार ओप्सन दे रहे आपको तो हमने तो पढ़ रखा है कि उंट की जो RB से गौल होती है बाई कॉन्वेक्स होती है नूगलेटेड होती है यानकी के अंदर की उकुत होती है तो यह दे रखा है आपके B में किसमें दे रखा है B में तो यहाँ पर यह आप्शन B हो जाएगा और डाइग्राम भी देख लो इसका जिसा कि यहाँ पर आप देख पारूंगे यह आपकी Human Blood Cell ठीक है और यह आपका Camel तो Camel में देख लो हमारी में देख लो कितना बड़ा अंतर है तो ऐससे आप डाइग्राम से भी याद रख सकते हो सो यहाँ पर Round होती है By Convex होती है और Nucleatedian की केंदरक होता है यह याद रखना आप पेसियोला के जीवन में प्राजमिक बसक होता है Primary Host in Life Cycling पेसियोला अब आप बोलिंग से यह पेसियोला क्या होता है कापी सारों ने नहीं देखा होगा पेसियोला तो पहले पेसियोला को देख लेते है यह आपका पेसियोला बरसाद के टाइम पे कहीं न कहीं देखा होगा पेसियोला और यह इसका जीवन चकर तो जीवन चकर में क्या क्या आ रहा है देख लो आप इधर गाई भी आ रही है बेड़ भी आ रहा है ती है मैं तो इसमें पूचा गयाए गयाएगा तो काहन पर काम हो रहा है बेड का कहा से start हो रहा है यह आपको पता रकना है और और इंसन भी इसमें आ रहा है पेसे होला में तो यह डाइग्राम अगर आपको याद है तो अभी जो क्यूसन पूचा वो आ जाएगा आपको इसका राइट आप सुना जाएगा आपका भेड ठीक है प्रात्यमिक पॉसक क्या है भेड याद रखना अभी डाइग्राम देखाता न हमने भेड माइटो कॉंट्रे की अधिक संक्य किसमे होती है तो हर किसी को बताए कि एनरजी की जुरत काँ पर अधिक होती है जहांपर हमारी पैसी जिन्दगी बर चलती रहती है यानि की हद्दे पैसी में क्योंकि ये जिन्दगी बर चलती रहती है हम सोजाते थब भी हद्दे दड़कता रहता है काम करती रते हैं पेशियां ये पेशियां कभी भी राहत महसूस यान के आराम नहीं करती तो हद ये पेशियों में होगा मस्तिक्स की उत्पत्ति किस प्रात्मिक जनस्तर से होती है ब्रेंड डवलोमेंट प्रॉम विच प्राइमेरी जर्म लेर एंडोडरम, मीजोडरम, एक्टोडरम या फिर एक्टो, एंडोड दोनो डाइग्राम मैंने आपको अच्छे से दिखाया था पहले वो डाइग्राम पता है तो आप कोई भी क्यूस ना जाए जर्म लेर का कर दोगे जनल अस्तर का कोई भी क्यूशन आजाए कर दोगे आप तो अगेन हम आपको दिखा देता हूँ जैसा कि आप यहाँ पर देख पार हूँगे एक्टोड्रम, मीजोड्रम, एंडोड्रम तो एक्टोड्रम में कौन-कौन से ओर्गन का डॉलोमेंट होता है नर्व सिस्टम और इसकिन मीजोड्रम में किस-किस का होता है मस्सल्स, इसकलेटल, किडनी, रेप्रोडक्शन एंडोड्रम में किस-किस का होता है ग्लेंड्स का, लंग्स का और पाचन तंदर का तो अभी जो क्यूशन बनाता है कि मस्टिक्स का तो मस्तिक्स क्या है नरो सिस्टम और वो किस से बनावाए एक्टोड्रम से सिंपल अगर वो पूछ लेता कि मसल्स किस से बनाए तो मिजोड्रम से अगर वो पूछ लेता कि लंग्स किस से है तो एंडोड्रम से तो यह डाइग्राम इपोटेंट है आपके लिए काफी सारी क् Ectodrum Right Option होगा सो यहाँ पर इसलिए Right Option Ectodrum ठीक है Ectodrum हाती के लंबे दांत किसका रुपांदरण है हाती के लंबे दांत किसका रुपांदरण है तो बच्च वाला कि उसने हाती के दांत हो सब ने देखे हैं न सब ने देख रोगे लगबग ये होते है हाथी के दाथ, ये बाहर वाले, ये वाले तो ये किसका रुपांतरन होते है हाथी के दाथ, वाइट वाइट वाले किसके रुपांतरन होते है तो देखो विद्यारते हो, हाथी के दाथ उपरी होते है, ठीक है सिम्पल सी बात है ओपरी इनसिज़र ठीक है ओपरी इनसिज़र अपर इनसिज़र ठीक है यह हो जाएगा बहुत आसान है बहुत आसान रंधंबोर राष्ट उद्धियन कहां पर है रंधंबोर नेशनल पार्क is located उत्तर परदेश माराष्ट राज़तान गुजरात तो सिंपल सी बात है स्वाई मतपुर राज़तान में ठीक है रंधंबोर जहां पर केट्रिना केप एक्टर्स की साधी का प्रोग्राम रखा गया था राज़स्तान स्वाई मतपुर रंधंबोर ठीक है ऐसे भी आद रख सकते हो ग्रेफ सक्कर का मतव होता है यह तो बच्चों का क्यों सने जो आपका ग्रेफ साइकल होता है तोड़ा से मैं आपको दिखा देता हूं यह होता आपका ग्रेफ साइकल यह वाला साइट्रिक एसेड साइकली भी इसको बोलते हैं दूसरा नाम भी याद रखना पूछ ले जाते हैं काफी बार तो बहुत यह असान इसका राइट ऑप्शन आक से करना पास प्रॉलेशन दोरा एटिपी का निर्बान करना बच्चों वाला क्योंस एटिपी का निर्बान कर ठीक है और यह एजी क्यूशन आगया सबसे एजी क्यूशन आयोडिन संग्रित होता है कहां पर होता है सिंपल थाइरड ग्रंती में ठीक है और सारी ग्लेंट्स में आपको दिखा रखे डाइग्राम में मैं आपसे यह कहूंगा हूमन बॉडY की औल ग्लेंट्स आपको पतांना चाहिए कि पीनेट्स लेकर पूरा पता होना चाहिए ça कोई भी कुसन आ पिर कर दोगया आप कोई कोई भी कुशन तो देखो चैनल सस्क्राइब कर रखा है बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है तो बिल्कुल भी चिंत आपको नहीं करने नोन इस्टॉप क्विशन आपको मिलते रहेंगे और टेलेग्राम को फोलो नहीं किया है तो टेलेग्राम को फोलो कर लेना DRM के ब्रो नाम से लिंक नीचे देरगा डिस्क्रिप्शन में और यहां पर पीडियेप और आपको इमेजस मिल जाएंगे